हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जो फैमिली डिस्कस करने जा रहे हैं वो फैमिली है Euphorbiaceae. Euphorbiaceae फैमिली का जो नाम है वो मारिया मारिशियाना के एक प्रसिद्ध डॉक्टर थे यूफोरबस, उनके सम्मान में Euphorbiaceae नाम रखा गया। अब बात करते हैं इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में। तो इसको डिवीजन एंजियोस्पर्मी में, sub division Dicotyledonae, class Monochlamydeae, series unisexuals और फैमिली Euphorbiaceae. ये इसकी क्या है, सिस्टमेटिक पोजीशन है। अब बात करें हम इसके डिस्ट्रीब्यूशन और अकरेंस के बारे में, तो एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स की ये एक इम्पॉर्टेंट फैमिली है जिसमें 300 जेनरा एवं 7500 स्पीसीज इंक्लूडेड हैं। यह उत्तर ध्रुवीय क्षेत्रों को छोड़कर विश्व के लगभग सभी भागों में पाई जाती है। इस कुल के अधिकांश सदस्य मुख्यतः ट्रॉपिकल रीजन्स में पाए जाते हैं। भारत की बात करें हम तो भारत में इस कुल के लगभग 61 जेनरा एवं 336 स्पीसीज पाई जाती हैं, जो कि हिमालय के तराई वाले इलाकों में एवं दक्षिणी भारत की पहाड़ियों में पाई जाती हैं। कुछ जातियां इसकी मैदानी भागों व शुष्क भागों में भी मिलती हैं। अब हम बात करें इसके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स के बारे में, तो सबसे पहले हैबिट एंड हैबिटेट के बारे में बात करते हैं। इस कुल के अधिकांश सदस्य हैं वो क्या है, इनके जो हैबिट होती है उसमें क्या है, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी मिलती है। जैसे एनुअल हर्ब्स हैं Euphorbia parviflora, Euphorbia hirta, Phyllanthus fraternitas. Perennial herb में क्रोटोन, क्लाइंबर, ट्रेगिया इन्वोलुक्रेटा। श्रब की बात करें Codiaeum variegatum, Jatropha gossypiifolia. Cactus like shrub की बात करें यूफोरबिया नेबुला। ट्री की बात करें रेसिनस कम्युनिकस, ये क्या एक छोटा ट्री होता है जिसको हम अरंडी भी बोलते हैं। एम्बेलिका ऑफिशिनलिस, आंवला, हेविया ब्रेसिलेंसियस, ये रबर है। अब बात करें रूट के बारे में, जनरली ब्रांच टैप रूट मिलती है। कुछ पौधों में जैसे मैनी हॉट की कुछ प्रजातियों में जड़ें भोजन संचय के कारण फूलकर मोटी हो जाती हैं एवं खाने के काम आती हैं। तने की बात करें, तना शाकीय या काष्ठीय हो सकता है, ऊर्ध्व या प्रोस्टेट हो सकता है। ब्रांच्ड होता है। स्कूल में जीरोफिटिक जो मेंबर्स हैं उनके जो स्टेम है वो फिलोक्लेड के रूप में मिलते हैं। इन प्रजातियों की प्रकृति कैक्टस के समान होती है। इनकी पत्तियां जल्दी झड़ जाती हैं तथा अनुपर्ण कांटों में रूपांतरित हो जाते हैं। तना हरा व चपटा होता है तथा प्रकाश संश्लेषण का ये कार्य करता है।
कैक्टस एवं इसके समान दिखने वाले यूफोरबिया प्रजाति की पहचान किस तरीके से की जाती है? यदि कांटे दो दो के जोड़े में हो तो ये समझना चाहिए कैक्टस जैसा दिखने वाला पौधा यूफोरबिया है, क्योंकि ये कांटे अनुपर्णों का रूपांतरण है तथा अनुपर्ण सदैव दो होते हैं। यदि कांटों की संख्या दो से अधिक हो तो ये समझना चाहिए कि पौधा वास्तविक कैक्टस है, क्योंकि वास्तविक कैक्टस के कांटे पत्तियों का रूपांतरण होते हैं। तो ये डिफरेंस है कि आप सम, किस तरीके से समझेंगे यूफोरबिया या वास्तविक कैक्टस है। अब बात करें लीफ के बारे में, एकांतित पत्तियाँ होती हैं या सम्मुख। कभी-कभी एक ही पौधे में निचली पत्तियाँ अल्टरनेट होती हैं तथा ऊपरी पत्तियाँ जो होती हैं वो अपोजिट होती हैं, जैसे पेडिलेंथस, जबकि मिसोडोन में पत्तियाँ होती हैं वो चक्रीय अवस्था में पाई जाती हैं। जनरली लीफ होती हैं वो सिंपल होती हैं, अनुपर्णी होती हैं, एंटायर होती हैं या पामेटली कंपाउंड होती हैं, जैसे मैनीहॉट में। जेट्रोफा में अनुपर्ण शाखित पक्ष्माभीय ग्रंथि युक्त होते हैं, जबकि यूफोरबिया में कैक्टस से समान प्रजातियों में अनुपर्ण कंटकों में रूपांतरित हो जाते हैं। अगर हम बात करें वेनेशन के बारे में, मल्टी कॉस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन मिलता है। रिसिनस में लेमाइना पर्णवृंत की संधि पर एक या दो ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। यूफोरबिया की कुछ जातियों में जो पत्तियां होती हैं वो शीघ्रपाती होती हैं या बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस्ड होती हैं। फ्लोरल कैरेक्टर्स के बारे में बात करें, इन्फ्लोरेसेंस कई प्रकार का मिलता है, जैसे रेसिमोज क्रोजोफोरा में, कैटकिन एकेलिफा में, स्पाइक क्रोटोन में और शशिमाक्षों का शशिमाक्ष या स्पाइक रिसिनस व जेट्रोपा में। यूफोरबिया एवं कुछ अन्य पादपों में एक विशेष प्रकार का कॉम्प्लेक्स इन्फ्लोरेसेंस मिलता है जिसे हम साइथियम कहते हैं। इस पुष्पक्रम में कुछ सहपत्र लाल व पत्ती के समान होते हैं, जबकि शेष जो सहपत्र हैं वो प्यालेनुमा संरचना बनाते हैं। इसकी बाह्य भित्ति पर नेक्टर ग्लैंड्स होती हैं। इस पुष्पक्रम के केंद्र में उपस्थित एकल मादा पुष्प अनेक नर पुष्पों से घिरे रहते हैं। नर पुष्प होते हैं वो सेंट्रीफ्यूगल मैनर में अरेंज होते हैं, जबकि फीमेल फ्लावर केवल एक पिस्टल द्वारा एवं प्रत्येक नर पुष्प एक पुंकेसर द्वारा परिलक्षित होता है। फ्लावर की बात करें, जनरली इनकम्प्लीट होते हैं, छोटे होते हैं, एकलिंगी होते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, ब्रैक्टिएट हाइपोगाइनस कंडीशन मिलती है, लेकिन ब्राइडेलिया में जो फ्लावर होता है वो पेरीगाइनस कंडीशन में मिलता है। इस कुल के अधिकांश सदस्यों में अनेक पुष्पीय विविधताएं मिलती हैं, जैसे यूफोरबिया में परिदलपुंज अनुपस्थित होते हैं, नर एवं मादा दोनों प्रकार के पुष्प नेक्ड होते हैं।
जेट्रोपा में पुष्पों में कैलिक्स और कोरोला दोनों ही उपस्थित होते हैं। एंथोस्टीमा में नर और मादा पुष्प दोनों ही ट्यूबुलर पेरियंथ से घिरे रहते हैं। क्रोटोन में दलपुंज केवल नर पुष्पों में स्पष्ट होता है, जबकि मादा पुष्पों में अल्प विकसित होता है या एब्सेंट होता है। मैनीओट में बाह्य दलपुंज दलाब हो जाते हैं। रिसिनस में नर पुष्पों में पाँच व मादा पुष्पों में तीन बाह्यदल होते हैं। ट्रेबिया में बाह्यदल तीन या चार तथा मर्क्यूलेरिस में केवल तीन बाह्यदल होते हैं। तो ये क्या है, फ्लावर में मिलने वाली बहुत सारी डाइवर्सिटी है, विविधता है। फाइलेंथस फ्रेटरनस में जो पेरियंथ हैं वो तीन तीन के दो चक्रों में मिलते हैं। दलपुंज यदि उपस्थित हो तो पृथक दलीय होते हैं, परंतु जेट्रोपा में गैमोपेटेलस कंडीशन मिलती है। बाह्य दलपुंज और दलपुंज कोर स्पर्शी या कोर छादी विन्यास में उपस्थित होते हैं। अब बात करें एंडोसियम की, केवल नर पुष्पों में उपस्थित होते हैं। पुंकेसरों की संख्या में भी क्या है, भिन्नता दिखाई देती है। यूफोरिया में केवल एक पुंकेसर नर पुष्प को निरूपित करता है। ब्रेनिया में तीन पुंकेसर होते हैं और फाइलेंथस में तीन से पाँच पुंकेसर मिलते हैं, जबकि क्रोटोन में इनकी संख्या अस्सी से सौ तक या असंख्य हो सकती है। जेट्रोपा में दस पुंकेसर मिलते हैं जो पाँच पाँच के दो चक्रों में मिलते हैं। रिसिनस में पाँच पुंकेसर मिलते हैं जो पॉलीएंड्रस कंडीशन में होते हैं और हाईली ब्रांच्ड होते हैं। शाखित पुंकेसर की अंतिम शाखा पर एंथर प्रेजेंट होता है। फाइलेंथस में जो फिलामेंट के अतिरिक्त परागकोश भी संयुक्त होकर एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। परागकोश मोनोथीकस होते हैं जैसे फाइलेंथस और रिसिनस में, डाइथीकस होते हैं यूफोरबिया में। फाइलेंथस में पुंकेसर सिनेंड्रस कंडीशन को रिप्रेजेंट करते हैं। एंथर एक्सट्रोज होता है। गाइनोसियम की बात करें, जनरली ये ट्राइकार्पलरी, लेकिन मर्क्यूरी मर्क्यूरियलियसिस में बाइकार्पलरी, सिनकार्पस, ओवरी सुपीरियर, लेकिन ब्राइडेलिया में हाफ इंफीरियर होती है। ट्राइलोकुलर एवं एक्जाइल प्लेसेंटेशन मिलता है। स्टाइल छोटी होती है, अंडपों के बराबर संख्या में स्टिग्मा मिलती है जो कि द्विशाखित होती है। अंडाशय के आधारीय भाग में एक वलयाकार मकरंद चक्र का एनुलर नेक्टरीफेरस डिस्क मिलती है। फल और बीजों की बात करें हम, प्राय तीन कोष्ठीय विदुर फल जिसको साइजोकार्पिक रेगमा बोलते हैं वो मिलता है। वन सीडेड होता है। इसके जो फलांशक होते हैं कोकाई, उनमें ये विभक्त होता है।
पुत्रजीवा में ड्रूप मिलता है, विसोफिया में बेरी पाया जाता है। बीज क्या है, मांसल होता है, फ्लैसी एंडोस्पर्मिक होता है और इनमें प्राय कैरेंकल भी मिलता है। पॉलिनेशन एंटीमोफिली के द्वारा, लेकिन रिसिनस और मर्क्यूलेरिस में एनिमोफिली भी मिलती है। अब बात करें हम इनके फ्लोरल फॉर्मूले के बारे में। जो रिसिनस का जो होता है नर, जो फ्लोरल फार्मूला ब्रैकिएट होता है, एक्टिनोमॉर्फिक, एक लिंगी होते हैं, पेरियंथ पाँच होते हैं, एंड्रोसियम पाँच होते हैं, गायनोसियम एब्सेंट होगा क्योंकि नर पुष्प मादा पुष्प की बात करें तो ब्रैकिएट होगा, एक्टिनोमॉर्फिक होगा, पिस्टिलेटी होता है क्योंकि केवल फीमेल वाला पार्ट मिलता है, पेरियन तीन होते हैं, एंड्रोसियम एब्सेंट होंगे, ट्राइकार्पुलरी और ओवरी सुपीरियर होगी। अब हम इसके इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस के बारे में बात करें तो एडिबल प्लांट्स में मैनीहॉट एस्कुलेंटा, जो केसावा कहते हैं, इसकी जो जड़ें होती हैं वो कंदिल होती हैं, मांसल होती हैं, जिनकी सब्जी भी बनती है तथा इनमें क्या है, स्टार्च मिलता है। एमएलए का ऑफिशिनलिस आंवला कहते हैं, जो विटामिन सी का एक रिच सोर्स है, इसे अचार, मुरब्बा या सब्जी बनाने के रूप में यूज में लिया जाता है। हेविया ब्रेसिलेंसिस रबर प्लांट भी बोलते हैं इसको, तथा मैनियोट ग्लेजियोवाई, इन वृक्षों से क्या है, जो लेटेक्स मिलता है उससे अच्छी क्वालिटी का रबर प्राप्त होता है। अब बात करें हम ऑर्नामेंटल प्लांट्स के बारे में, यूफोरबिया पल्चेरम जिसको पंसेटिया बोलते हैं, Euphorbia trichola, Acalypha hispida, Acalypha wilkesiana, Jatropha gossypiifolia, Jatropha podagrica, Codiaeum variegatum, इनको क्रोटोन भी कहते हैं। ये क्या है, ऑर्नामेंटल प्लांट है जो सजावट की पादपों के रूप में काम में आते हैं। रिसिनस कम्युनिकस जिसको हम अरंडी कहते हैं, इसका जो तेल होता है वो माइल्ड लैक्सेटिव होता है और औषधि के रूप में यूज में आता है। बार्निश के रूप में भी इसको यूज में लेते हैं। जेट्रोपा गोसिपिफोलिया, इसकी जड़ें कुष्ठ रोग के उपचार में या सर्पदंश के एंटीडोट के रूप में काम आती हैं। इसकी पत्तियों का उपयोग एक्जिमा फोड़े के उपचार में होता है। जेट्रोपा कुरकस रतनजोत, इसके जो बीज होते हैं वो परगेटिव होते हैं एवं एंटी हेलमिंथिक के रूप में भी काम में आते हैं। बीजों से प्राप्त तेल त्वचा रोगों व गठिया में प्रभावी होता है। करगेनेलिया रेटिकुलेटा, इसकी जड़ से लाल रंग का और लाल रंग प्राप्त किया जाता है। आंवले की छाल का उपयोग चर्म शोधन के लिए किया जाता है। पुत्रजीवा रॉक्सबर्गाई के बीजों से जो जपमाला होती है वो बनाई जाती है। वह इसकी काष्ठ का उपयोग गृह निर्माण के लिए और कृषि यंत्रों के लिए बनाने में किया जाता है। तो ये था हमारे क्या है फैमिली Euphorbiaceae के बारे में। मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।